अध्याय दो। दो चरों का रैखिक समीकरण linear equations in two variables. Reema ने सलमा से पूछा, किसी खंबे का एक चौथाई भाग नीले रंग में, एक तिहाई भाग लाल रंग में तथा खंबे का शेष 10 मीटर भाग काले रंग से रंगा हुआ है। खंबे की कुल लंबाई कितनी होगी? सलमा ने कहा कि पिछली कक्षा में हमने एक चर के रैखिक समीकरण में सीखा है कि इस तरह की परिस्थिति में एक चर, जो अज्ञात है, का मान ज्ञात करने के लिए एक चर का समीकरण बनाया जाता है और फिर उसे हल करके चर यानी कि अज्ञात राशि का मान ज्ञात कर लिया जाता है। रीमा अच्छा तो यहाँ हम खंबे की लंबाई कैसे जानेंगे? सलमा से जानें। खंबे की लंबाई को ज्ञात करने के लिए चलिए शुरुआत में हम खंबे की कुल लंबाई को x मीटर मान लेते हैं। खंबे की कुल लंबाई बराबर x मीटर। अब चूँकि खंबे का एक चौथाई भाग नीला है, तब खंबे के नीले भाग की लंबाई होगी x बटे चार मीटर, क्योंकि वह खंबे की कुल लंबाई का चौथाई भाग है तो इसलिए यह x बटे चार मीटर। बिल्कुल इसी प्रकार खंभे के लाल भाग की लंबाई भी हम निकाल सकते हैं। खंबे के लाल भाग की जो लंबाई है वो कुल लंबाई का एक तिहाई है, इसलिए हम लिखेंगे इसे x बटे तीन मीटर। और खंबे का जो शेष भाग है, शेष काला भाग, वो हमें दिया गया है बराबर 10 मीटर। तो अब हम खंबे की कुल लंबाई को किस प्रकार लिखेंगे? खंबे की कुल लंबाई बराबर होगा नीले भाग की लंबाई धन लाल भाग की लंबाई और शेष काला भाग, इन सभी का योग करने से हमें खंबे की कुल लंबाई मिलेगी। तो हम इसे पहले शब्दों में लिख लेते हैं। नीले भाग की लंबाई धन लाल भाग की लंबाई धन काले भाग की लंबाई।
चलिए अब इनका मान रख लेते हैं। खंबे की कुल लंबाई हमने कितनी ली है? X metre. ये हो गया x। नीले भाग की लंबाई x बटे चार मीटर तो इसके स्थान पर आ गया x बटे चार धन लाल भाग की लंबाई x बटे तीन मीटर, ये हो गया x बटे तीन और काले भाग की लंबाई है दस मीटर तो ये हो गया दस। इस प्रकार हमें ये समीकरण मिल गया। अब इस समीकरण को हल करके हम x का मान ज्ञात कर लेंगे, जिससे हमें खंबे की कुल लंबाई पता चल जाएगी। चलिए हल करते हैं इसे। X बराबर, देखिए आप इसे लिख सकते हैं x बटे चार धन x बटे तीन और इसे लिखा जा सकता है दस बटे एक। चलिए आगे देखते हैं। हमें मिलेगा x बराबर लघुत्तम समापवर्तक आ जाएगा बारह और इसके हिसाब से हमें मिलेगा तीन एक्स धन चार एक्स धन एक सौ बीस। तो एलसीएम लेने के बाद हमें यह प्राप्त होगा। और हल करते हैं। आगे हल करने पर यह हो गया सात एक्स धन एक सौ बीस बटे बारह। आगे हल करते हैं। पक्षांतर करने पर बारह एक्स बराबर सात एक्स धन एक सौ बीस। बारह एक्स के साथ हम सात एक्स को हल कर सकते हैं। पक्षांतर पर यह आ जाएगा ऋण सात एक्स और यहाँ बचेगा एक सौ बीस। पुनः बारह एक्स में से सात एक्स घटेगा क्योंकि ये सजातीय पद है तो हमें मिलेगा पाँच एक्स बराबर एक सौ बीस। और यहाँ से हम x का मान ज्ञात करना चाहेंगे तो हमें ये मिल जाएगा एक सौ बीस बटे पाँच, यानी कि x का मान हो गया हमारे पास चौबीस मीटर। तो खंबे की कुल लंबाई हमें मिल गई है चौबीस मीटर। अब इस खंबे की कुल लंबाई से हम उसके नीले भाग की लंबाई भी ज्ञात कर सकते हैं और उसके लाल भाग की लंबाई भी ज्ञात कर सकते हैं। चूँकि हमने कहा कि खंबे का नीला भाग जो है x बटे चार मीटर है तो आप इसे क्या करेंगे, x का मान रख सकते हैं, x के स्थान पर चौबीस बटे चार यानी कि छह मीटर। बिल्कुल इसी प्रकार खंभे का लाल भाग आप कहते हैं x बटे तीन मीटर, तो वो हो जाएगा x का मान फिर से चौबीस बटे तीन यानी कि आठ मीटर। इस प्रकार यह प्रश्न हल हुआ।